जी हो गया था है इंकरिजमेंट इंकरिजमेंट और सब्सक्राइब सर वो गया एक बात और कुछ निया है और इसको ना उकादेली को जी साथ लिख लिए है इसको फिर्टी करते हैं इसकी सर एक बात पुछ निया इसकी सर आपने इवेंट डिखवाया ना वाकिया जी तो पीछे भी हमने एक पड़ा टेल किस्सा कहानी ठीक है तो वाड मसलब एक ही वाड मुक्सलिक है ना मसलब तो एक ही दोनों का तो कहां कहां यूज होंगे मतलब कैसे यूज कार सकते हैं या अब कोई बाक्या हो जाता है आप कहते हैं यार ये जो इवेंट हमारा जो होता है ये भी होता है बारे जो तैवार होते हैं ना हमारे इसे इवेंट कहते हैं नेशनल डेज होते हैं इवेंट कहते हैं इसको ठी उसके लिए आप यूज करनेंगे किसा कहानी के लिए टेल कि मैंने ऐसा जो है टेल या स्टोरी मैंने सुनी हुई है ये टेल ये टेल इस तरह है ये किसा इस तरह है ठीक है न और event जो है आप कहेंगगे यह जो इवंट वा था मनलम उस पर पड़ा शादी के तक्रीव आप इसको आप यह या को national day हमारा event होता है मजबी तेवार हमारे event होता है ओके फेस्टिवल भी कहते हैं उसको जी ब्रोगराम होता है जैसे कोई लोग हो पैस के लिए कोई इनिटेशन दावद किसी के होती है ठीक है न हो वाृई वो इवन्ट किसे मुठी जाना ठीक है न कि एंट के आ हैं और मीवैंट होते हैं नेश्नल डेज वह ओगें मारे इवन्ट होते हैं बर्डेश का ऑर्टी दोवेरा общемट होते हैं हमारे trainers गश्रेश कोई वाख्या हो जाएंगे इवंट हो गया है उसे इवंट कर सकते हैं यह यह जो आज सोलह दिसंबर है यह बड़ा गंगीन इवंट हुआ न इस तरह यह बड़ा इवंट है ठीक है ना क्या सकते हैं क्यों नहीं क्या सब्सक्राइब का वाकिया 16 दिसंबर तो हम कैसे बोलेंगे ही जा डर्टी जो है आप से ट्रेजडी है अल्मिया ट्रेजडी नहीं लिखाए था आपको मैंने लिखाए है सार ट्रेजडी आप कहेंगे 16 संबर को है ट्रेजडी हुई थी इनके गमगीन वाकिया ट्रेजडी अल्मिया सानिया ट्रेजडी ठीक है यह आप कैसे हैं यह बड़ा सैड इवेंट था गमगीन वाकिया ठीक है सैड इवेंट ओके जी किलोगी बात यह सार ट्रेजडी अब करते हैं अब कामिरी की आज की अब मैंको बंद रखें आप अपने माइक को प्राब्लम हो लिए जैसे बोलना हो उसको आन कर ले माइक को आप रखें इसको जी अब मुझे आप उर्दू जो है चले मैं आपसे सिर्फ मैं इंग्लिश बोलता है आपकी आपकी जो ना आपका जो प्रनुंसियेशन आप इंप्रूव हो आपके अक्शन जी आदे जो एक एक लफ्स दो दो आप बोलते हैं अलफाज तीनों तो मैं आपको इंग्लिश स आपके सुन से जाएंगे आप सिंप्ट या हिदायत जी संप्ट या डायट डिरेक्शन जी दूसरा संचानिब तू वर्ड अ हम बड़ा फस्ट एहम बड़ा में और दूसरा है वर्ड मेजर नुकता नुकता है नजर नुकता है पॉइंट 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 न गलत गलत इंकरेक्ट फिर गलत है रॉंग फैसला करना फैसला है डिसाइड डिसाइड पैदल फैसला है डिसीजन फैसला डिसीजन जी बाबर जैरी बारी ऑब बागी बाबर बागी बावशेड आफुट बाबर आप बता है पैदल आफूट पैदल आफूट शेड जीजन फैसला है इंसीस्ट शेड हो स्जाइड इनगरेजमेंट बाग और यह वह सर फैसेड शिबली करना दिसकरिजमेंट रंगीन आगे क्या है रंगीन रंगीन कलर कलर फुल खाली खाली बलैंक बरना फिल जखीरा टॉक एक जगह से दुसरी जगह मुंतकिली राथफर सेरवाक्या इवेंट तेहवार शान और शोकत फॉंप एंड शो इंताजमाद अर्रेंजमेंट टेस्ट अले इकसम उखागे जी बस पूरे होगे पुरे वर्द होगे आपके ये अच्छी तरह इसको न आप अभी आपको कुसी मैं आपसे पुछता हूँ जापके परनेंसेशन प्रूव होजेगी जी अर्शाद आप मुझे बताएं होश्ला अवजाई इल्फ मेंट इंकरिजमेंट देखे पड़ें आफ देखे पड़ें इल्फ मैं यसी उम्र değer वे बताएं bağ क्या और कि इवेंट जीवाब्र आम यह प्रते देटेगा है इंतजबात कि अ मैग अ कंद इसे पिता टोल घंशित कैंट अर फिर से सिन स सथान। तेहबार अजिवार फिर जित करना जोर लगाना इसे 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 माना नहीं जी खाली खाली हैंग खाली ब्लैंक भर्ना फिल पस्ला शिक्नी फस्ला शिक्नी इस्ला शिक्नी मैं को आप रखें जी जिस से पूछेंगा इसे पूछ रही है उमर मैं आप से पूछ रहा हूं कि आप मुझे बताएं कि यह जो वर्ड है मारे पास रंगीन कलरफूल कलरफूल है ठीक है और इसके बाद मुझे बताएं कि और साफजाई इंकरिजमेंट इंकरिजमेंट स्पेलिंग बताएं इंकरिजमेंट घलत खलत इनकोरेक्ट रांग रांग भी है रांग भी है इनकोरेक्ट भी है दोनों कोई पिसमा खलने है अच्छा शानओ सोकत पंप एंड शो पंप एंड शो ठीड है और इसके बाद एक वर्ड हमारे पास स्थपोल ये इंत दा मत अमार बिए अ इंत दाइल्ट्रव हृष्रोम पॉजिय beautiful 少 तर उनंत य सर अ डाइलंन वैली ए डबल आर एण जी एम एंट कि एस अर्रेंजमेंट ठीक है अब प्रटिस करें चीज़ थी ठीक है और भी फिर आपने होगर बेज़े ना है इसला भी और आज का भी ठीक है आप बार साफ ग्रूप में से बेज़ जाए गाए जिसका कोई कमेर आज इस वो नोट कर लेगा हो खीक है ओके सार करें ओके लास इस बूइंट ना वीशी बूट लाख अलाख